पूरे परिवार का विनाश कर देती है पूजा घर में रखी ये आठ चीजें। पूजा घर में इन आठ चीजों को रखना होता है अशुभ। घर में आती है गरीबी और दरिद्रता। इतना ही नहीं, मां लक्ष्मी भी ऐसे घर का त्याग कर देती है। अतः कौन सी हैं वो आठ चीजें जो पूजा घर में भूल से भी नहीं रखनी चाहिए? नंबर एक, टूटे हुए चावल। दोस्तों, पूजा पाठ के दौरान चावल को अत्यंत महत्वपूर्ण माना गया है। चावल को शुद्ध अनाज माना जाता है। ये पूजा में पुष्प की कमी को भी पूरा कर देता है, लेकिन भगवान पर कभी भी टूटे हुए चावल नहीं चढ़ाने चाहिए। इसे अशुभ माना गया है। अगर आपके घर के मंदिर में टूटे हुए चावल हैं तो आज ही इन्हें हटाकर साबुत चावल रखें। मंदिर में टूटे हुए चावल रखने से घर में धन हानि होती है और धन आगमन में रुकावटें आती हैं। इसके साथ ही पुराने चढ़ाए हुए फूल अधिक समय तक ना रखें, ये नकारात्मक ऊर्जा फैलाते हैं। साथ ही ये बात भी ध्यान रहे कि आप मंदिर में रखने वाले चावलों का इस्तेमाल हल्दी में भीगा कर ही करें, इससे अधिक शुभ परिणाम प्राप्त होंगे। नंबर दो, गणेश जी की विषम संख्या में मूर्तियां। दोस्तों, पूजा घर में कभी भी गणेश जी की मूर्ति एक, तीन या पांच ऐसी विषम संख्या में नहीं रखनी चाहिए। अपने मंदिर में गणेश जी की केवल दो मूर्तियां रखें, इसे अत्यंत शुभ माना जाता है। यदि आप अपने मंगल की कामना करते हैं तो गणेश जी की मूर्ति मुख्य द्वार पे अंदर की तरफ मुख करके लगाएं। कई लोग यह गलती करते हैं कि मुख्य द्वार पे गणेश जी की मूर्ति बाहर की तरफ मुख करके लगा देते हैं, जिस कारण से उन्हें काफी नुकसान का सामना करना पड़ता है। नंबर तीन, पूर्वजों की तस्वीरें। यदि आपने अपने घर के मंदिर में अपने पूर्वजों की तस्वीरें लगा रखी हैं तो उन्हें तुरंत हटा दें, क्योंकि वास्तुशास्त्र एवं ज्योतिष शास्त्र के अनुसार घर के मंदिर में मृत परिजनों की तस्वीरें रखने से अशुभ परिणाम प्राप्त होते हैं। मृत परिजन पूजनीय एवं सम्माननीय तो हैं, किंतु उनका स्थान देवताओं के बराबर नहीं है। मृत परिजनों की तस्वीरें घर के पूजा स्थल में रखने से पूजा घर का वातावरण भी नकारात्मक बन जाता है, जिसके अशुभ परिणाम हमें भुगतने पड़ते हैं। इसके अलावा कई लोग साधु संतों की मूर्तियां अथवा साधु संतों की तस्वीरें भी पूजा घर में रख देते हैं, लेकिन ऐसा करना भी अशुभ माना गया है। यदि आप किसी साधु संत को मानते हैं तो उनकी तस्वीर आप दीवार पर लगा सकते हैं, लेकिन पूजा घर में भूल से भी ना रखें। नंबर चार, दोस्तों, घर के मंदिर में भगवान के रौद्र रूप वाली किसी भी तस्वीर को रखने से परहेज करें। हमेशा वो तस्वीर रखें जिसमें ईश्वर मुस्कुराते हुए दिख रहे हों। क्रोध करने वाली तस्वीर को रखना अशुभ माना गया है, जबकि मुस्कुराती हुई तस्वीर को शुभ माना जाता है। ये घर में सकारात्मकता लाती है। इसके साथ ही माता लक्ष्मी की ऐसी मूर्ति या फोटो जिसमें माता लक्ष्मी खड़ी अवस्था में हो, नहीं रखनी चाहिए। माता लक्ष्मी की सदैव ही बैठी हुई मूर्ति या तस्वीर ही होनी चाहिए और साथ ही मंदिर में खंडित मूर्तियां, टूटा हुआ दीपक, फटी हुई या जली हुई भगवान की फोटो।